हैं अत्राम पुन्नेकिन तैसिलार्शिप संकर सुकला जी और हम बात करेंगे जिस तरीके से सिधी जिले में बैक्सीन को लेकर के ग्रामीर छेत्रों में लोगों में एक भैसा दिखाई देता है लोगों में ये अफ़वाएं हैं कि टीका लगवाने शे लोगों की मौथ हो ज करते हैं बैक्सीन को लेकर कर चीमें की आपको बहुत धन्यवाद ग्यापिद करते हैं कि आप हमें ये मौका दिया कि आपके माधयम से हम जंता से चुड़ सकें हाभ अप्रशाष्षन की माध्यम से हमारा सभी नागरिकों से यही अनुरोध है कि कुरोना महामारी से बचाओ कि यदि को एक मात्र दवा है तो वह है टीका कर रहा है और जो अफ़वाएं फैलाई जा रहे हैं कोरी अफ़वाए है टीका हमारे हमारे पूरे स्टाफ ने टीका लगवाए है हमने स्वयम दोनों डोल लगवाए है और हमारे माता पिता जो है उन्होंने भी लगवा लिया है तो मैं अपने वेक्तिकत अनभाव से और जो मैंने चारो तरफ देखा है अपने स्टाफ में जो महसूस किया उसके आधार पर मैं कह रहा हूँ कि जो टीका करण है चाहे वो कोवी शील्ड हो या कोवैक्सीन हो दोनों ही टीका पूरते सुरक्षित हैं पूरते वेग्यानिक हैं और इनके उप्योग करने से किसी की भी मौत या भी कोई भी गंभीर बीमारी नहीं हो रही है यदि टीका करण के बाद अगले दिन हलका बुखार आता है तो इसमें कोई घवरानी का अवशक्ता नहीं है पैरा सीटा मौल खानी है और आप फूरते सुरक्षित हो जाएं वैक्सीन आने के बाद की सिम्टम्स होते है यदि आपको गुखार आ रहा है मतलब वैक्सीन आपको असर कर रहा है तो आपके माद्यम से हम यही अपील करना चाहें कि बिल्कुल घवरानी का अवशक्ता नहीं है और अब सास्त विवाग ने और एक नई पहल करते हुए कि जहां वैक्सीन लगेगा वही पर आपका बीपी चेक किया जाएगा और जो महत्रपूर आपके पैरामीटर्स उनको वही पर चेक किया जाएगा और जब आपके इसी सामान होगी तब ही आप तीका कान लगवा सकीगे तो सभी से यही वी नम्र अनुरोध है और अफील है कि सभी लोग ठीका कान केंद्रों में पहुंचे और टीका कान का लाभ उठाएग धन्नवाद हमारे साथ मौजूद है नाय तहसीलदार रामपुर्नेकिन सिप संकर सुकला सर और इनके द्वारा साब तोर पर बताया गया है कि कोविट का जो टीका है चाहे वो कोवी सील्ड हो और चाहे कोवैक्सीम हो दोनों सुरक्षित हैं और कारगर हैं आप सभी लोग बढ़ चड़कर कोविट नाइंटिन का टीका लगवाएं और परसासन का सही हो करें